फ्रेंड्स, जैसे आपका बी ए बी एस सी का एग्ज़ाम लगा हुआ है, जिनका Economics का पेपर लगा हुआ है, ये बिल्कुल नया पेपर है जो प्रीवियस ईयर पेपर में अभी एग्ज़ाम चल रहे हैं यूनिवर्सिटियों में, एकदम लेटेस्ट और नया पैटर्न का पेपर है। यहाँ से आप एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू जान सकते हैं, एग्जामिनर किन टाइप के क्वेश्चन पूछ रहा है। मैं पूरे पाँच साल के प्रीवियस ईयर पेपर का जो रिपीट क्वेश्चन इस पेपर में आया है और कौन सा क्वेश्चन इस बार एग्जाम में आ सकता है, मैं पूरा डिस्कस करूंगा। वीडियो को ध्यान से सुनिएगा फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी, क्योंकि आज मैं Economics से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन पूरे पाँच साल पेपरों में पूछे गए हैं मैं उनको डिस्कस करूंगा, साथ ही साथ उनको हाईलाइट करूंगा और कैसे इस सब्जेक्ट को अच्छे से आप स्टडी करके जाएं ताकि एग्ज़ाम में पूरे पूर्ण मार्क्स मिले। चलिए मैं वीडियोस को स्टार्ट करता हूं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं क्वेश्चन खंड आ में आपके दीर्घ उत्तरीय हैं, जिसमें आपको सभी में से तीन क्वेश्चन करना है अथवा में होंगे आपको तीन चार क्वेश्चन उसमें से ऐसे होंगे जो आपको आते होंगे। फ्रेंड, जो आपका पहला टॉपिक है Economics में, आप उसको अच्छे से कवर करके जाइएगा, वहाँ से आपका दो क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए एग्जामिनर पॉइंट ऑफ व्यू से वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। पहला क्वेश्चन और वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, वीडियो को ध्यान से सुनिएगा क्योंकि कोई भी जानकारी स्किप ना हो। मैं कम समय में ज़्यादा चीज़ें बताने की कोशिश करूंगा। मैं पूरे पाँच साल के पेपरों को एनालिसिस करने के बाद इस ताज़े पेपर का मैं डिस्कस कर रहा हूं, जो यूट्यूब में ऐसा चीज़ें बहुत ही कम देखने को मिलती हैं, तो आप उसका बेनिफिट उठाइएगा ताकि आप एग्ज़ाम में कोई प्रॉब्लम ना हो, प्रेशर ना हो, एग्ज़ाम में आप बहुत ही ज़्यादा हैप्पी और आनंदित हो कि एग्ज़ाम दें। फ्रेंड्स, आपके एग्ज़ाम में एक क्वेश्चन बनने वाला है, भारत की जनसंख्या नीति की विवेचना कीजिए या जनसंख्या के बारे में भारत के कुछ भी एक क्वेश्चन घुमा के पूछ लेगा, तो इसको आप अच्छे से स्टडी करके जाइएगा ताकि इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन एग्जामिनर आपसे पुटअप करता है तो वहाँ पे आप इसका आंसर दे पाएँ और उसका पूर्ण मार्क्स प्राप्त कर पाएँ। पहला question very most important question है 2019 और 21, 22 में नहीं आया, पैटर्न थोड़ा चेंज करके, बट 22 में इसके विवेचना पूछा था, जैसे यहाँ पे वहाँ पे इसके बारे में पूछ लिया था, बस इतना ही डिफरेंट था। ऐसे लैंग्वेज चेंज करके एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है। ये वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका गरीबी उन्मूलन जो होता है, इसको आप एक बार देख लीजिएगा, बाकी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, एक बार देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट बन सकता है, भारत में कृषि की कीमत या नीति की विवेचना कीजिए। भारत में जो कृषि हमारी होती है उससे रिलेटेड एग्जामिनर लैंग्वेज छेड़ के कई सारे एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप किया, जैसा कि 2019 में इनके स्पष्ट बोला था कि इनको स्पष्ट करिए, यहाँ पे विवेचना पूछ रहा है, बस इतना ही डिफरेंट रहता है, इक्वल थोड़ा बहुत डिफरेंट रहता है। ऐसा क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल सकता है फ्रेंड्स।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मैं इस क्वेश्चन का सोल्यूशन भी दूंगा, जो पेपर में आपको दिखाया उसका मैं सोल्यूशन भी दूंगा ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। वीडियो रोक के आप उसका सोल्यूशन भी अच्छे से याद कर सकते हैं फ्रेंड्स। जैसा कि आप इसका सोल्यूशन देख रहे हैं फ्रेंड्स, जितना बेस्ट सोल्यूशन हो, हो सकता है मैं देने की कोशिश किया हूँ। जो रोजगार के प्रति है उसका मैं सोल्यूशन दिया हूँ, इसको आप अच्छे से पढ़िएगा वीडियो रोक के। जो गरीबी को लेकर इसी के बारे में इसका सोल्यूशन बहुत ही बेस्ट सोल्यूशन देने की कोशिश किया हूँ। जो कृषि मूल नीति में जो किसानों के बारे में जो क्वेश्चन बन सकता है आपके एग्जाम में, जो आपने प्रीवियस ईयर पेपर में देखा और एक पैटर्न्स जो मैंने बताया उसमें स्पष्ट करने को बोला था, चीज़ें वही हैं, लैंग्वेज बस थोड़ा एग्जामिनर पैटर्न चेंज करेगा, तो आप परेशान मत होइएगा। इसीलिए इस वीडियो को ध्यान से सुनिएगा, ये चीज़ आपको एग्ज़ाम में फेस करने को मिलेंगी तो आपको प्रॉब्लम ना हो वहाँ पे। इस चीज़ को आज यहाँ पे आप क्लियर करके जाएं ताकि एग्ज़ाम में कोई प्रॉब्लम ना हो। आप इस क्वेश्चन के आंसर को देखने की कोशिश करिएगा। जो भी डाउट्स हो हमारे Telegram Channel में, लिंक मैं Telegram Channel का कमेंट सेक्शन में पिन कर दे रहा हूँ, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं या मेरे अबाउट में जाके वहाँ से भी Telegram Channel join कर सकते हैं आप। इसमें से जो भी क्वेश्चन आपको नहीं आएगा आंसर, आप वहाँ से मेल ड्रॉप कर दीजिएगा, आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लघु और कुटीर उद्योग को देख लीजिएगा। जैसा कि आप हर कस्बे में लघु और कुटीर उद्योग का रोल होता है, तो ये डिफिनीसन ऑलरेडी हर स्टूडेंट को आता ही है। एक बार आप पढ़ लेंगे तो ये डिफिनीसन आ जाएगी। बाकी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे मैं उस पर टाइम वेस्ट करूंगा ताकि उसको सही बेनिफिट आप अपने एग्जाम में पाएँ। विकास के लिए विदेशी पूंजी के लाभ एवं हानि बताइए। जो हमारा विकास के लिए विदेश में पूंजी के लाभ और हानि है उनको समझाना है। ये डिफिनीसन आपके एग्जाम में दो बार रिपीट हुई है, एक तो 2021 में आई थी और फिर आपके 2024 में फिर से रिपीट किया है एग्जामिनर ने। और रोजगार एवं गरीबी जो अथवा में क्वेश्चन है आपका, भारत में गरीबी के कारणों की व्याख्या कीजिए। ये question very very most important question है, क्योंकि 2019 से एग्जामिनर अभी तक 24 तक कंटिन्यू इसकी थोड़ी लैंग्वेज चेंज करके पूछता रहता है। इसके बारे में आज अच्छे से पढ़ के जाइएगा ताकि आप इसका बेनिफिट बहुत ही अच्छे से प्राप्त कर पाएँ। इसका आंसर है जो विदेश में पूंजी का जो लाभ होता है और हानि होता है, इसका मैं सोल्यूशन दिया हूँ। जैसे कि विदेशी पूंजी के जहाँ अनेक लाभ हैं, वहीं इस पर बहुत अधिक निर्भरता, जैसे आप उस पर निर्भर होंगे तो खतरे भी खाली नहीं हैं, मतलब उसमें खतरे भी ज़्यादा होने के चांसेस हैं। तो इस डिफिनीसन को अच्छे से पढ़िएगा, आप 2 से 3 बार पढ़ेंगे तो ये डिफिनीसन अच्छे से आपको समझ में आ जाएगी और एग्जाम में आप लिख पाएंगे। कोई भी डिफिनीसन याद नहीं हो रही है तो आप उसको रटो मत, समझने की कोशिश करो ताकि एग्जाम में आप वहाँ 100% अपना दे पाएँ।
बाकी मैं इसका पीडीएफ Telegram Channel पे पिन कर दूंगा, वहां से इस पीडीएफ को भी देख सकते हैं आप। Next question very very most important question है, भारतीय अर्थव्यवस्था की सीमाएं पूछ सकता है या इसकी विवेचना पूछ सकता है या इसके प्रकाश डालो या इसकी डिफिनीशन पूछ सकता है। चार टाइप का क्वेश्चन बनेगा जो मैंने बताया। वीडियो को फिर से स्किप कर पीछे बैक कर लीजिए, जो मैंने चार क्वेश्चन डिस्कस किया, एग्जामिनर इन टाइप का क्वेश्चन लैंग्वेज चेंज करके दे सकता है। इसको आप अच्छे से स्टडी करके जाएं, क्योंकि 2019 और 23 और 24 में एक क्वेश्चन आपके रिपीट हुए हैं लैंग्वेज चेंज चेंज करके। रोजगार नीति में इतनी बार बोला कि रोजगार वाला टॉपिक अच्छे से करके जाओ, वहाँ से 2-3 क्वेश्चन मिलने ही मिलने हैं, उसको अच्छे से कवर करके जाएं, आपका बहुत ही अच्छा स्कोर दो टॉपिक करके जाएं, प्लस जो क्वेश्चन मैं डिस्कस कर रहा हूं उनको अच्छे से स्टडी करके जाएं। और वीडियो की लास्ट में कुछ मैं इसको पढ़ने का एक तरीका बता दूंगा, उस सीक्वेंस से आप फॉलो कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप जो भारत में भूमि सुधार हो रहे हैं, मतलब सुधारों की कमियों का उल्लेख कीजिए। ये क्वेश्चन आपका 2021 में आया था, फिर से 24 में एग्जामिनर ने रिपीट कर दिया है। औद्योगिक श्रम की समस्याओं की व्याख्या कीजिए। जो हमारे औद्योगिक श्रम में जो समस्याएं हो रही हैं, जो हमारे या पूछ सकता है हो नहीं हो रही हैं, इसको पूछ सकता है। ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में 2019 में देखने को मिला था, बट 22 में डिट्टो ऐसा क्वेश्चन आया था, फिर से 24 में डिट्टो ऐसा क्वेश्चन एग्जामिनर ने रिपीट किया। ये भी क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो रिपीटेड होते हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं आपके एग्ज़ाम के लिए, क्योंकि एग्जामिनर के माइंड में उस चीज़ का रेफरेंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आप उसको ज़्यादा हाईलाइट करके जाएं ताकि एग्ज़ाम में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। इसका मैं सोल्यूशन लगा दिया हूँ नीचे, अच्छे से सोल्यूशन को पढ़ने की कोशिश करें। चीज़ों को एक बार पढ़ो, दो बार पढ़ो, चीज़ें तीसरी बार ऑटोमेटिक रिकॉल हो जाएंगी, जिससे आप एग्ज़ाम में आसानी से लिख पाएंगे उसको। जो भी क्वेश्चन का आपको सोल्यूशन ना मिले, आप Telegram Channel पे कमेंट ड्रॉप कर देना क्वेश्चन का, मैं उसका सोल्यूशन आपको दे दूंगा। मैं पूरा कंप्लीट प्रीवियस ईयर पेपर जो अभी लास्ट स्टूडेंट के द्वारा बात हुई थी, जो लेटेस्ट पैटर्न है, मैं उसको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। Smart Study Tech हमेशा नए नए पैटर्न्स के पेपर लाता रहता है, जिससे आप एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू को जान पाते हैं और उसका बेनिफिट आप अपने एग्जाम में डायरेक्ट प्राप्त कर पाते हैं, जो आपके लिए बहुत ही बड़ी अचीवमेंट होती है, जो आपको करना चाहिए वो Smart Study Tech आपको प्रोवाइड करता है। इसलिए जो भी नए स्टूडेंट हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी यूनिवर्सिटी का पेपर हो तो आपको सबसे पहले देखने को मिल पाए और आप उसका एग्ज़ाम में बेनिफिट प्राप्त कर पाएँ। फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारत में योजना आप सेवा क्षेत्र व्याख्या करना है, इसको एक बार पढ़ लेना, इंपॉर्टेंट नहीं है इसीलिए मैं आपको बस एक बार देखना है बस। Next very most important question आपके एग्जाम में बन सकता है, भारत में जो योजनाओं, योजनाएं बनाई जाती हैं मतलब उनकी लाभ हानि पूछ सकता है या उनकी विवेचना पूछ सकता है, कुछ ऐसा ही क्वेश्चन पूछ सकता है। जैसे 2024 में एक क्वेश्चन आया कि भारत में योजनाओं के लाभ हानि की व्याख्या कीजिए, तो यहीं पे विवेचना भी डाल सकता है वो एग्जामिनर। लाभ हानि को हटा के यहाँ पे बोल देगा कि भारत में योजनाओं की विवेचना कीजिए। ऐसा क्वेश्चन डिट्टो 2021 में जो मैंने अभी बोला आया था 2024 में, तो आप देख पा रहे हैं कुछ ऐसा पैटर्न आया था। मैं पूरे पाँच साल में जैसे क्वेश्चन एग्जामिनर ने बनाया है, मैं इस पेपर को देखते हुए मैं आपको सारी चीज़ें हाईलाइट कर रहा हूँ ताकि आप उन क्वेश्चन को आप ज़्यादा रेफरेंस दें। जो क्वेश्चन मैं बोल रहा हूँ उन टॉपिक को जाइए, अच्छे से स्टडी करिए। श्योर आप इस प्रीवियस ईयर पेपर के बताए गए सारे डायरेक्शन को फॉलो करते हैं तो आप अपने एग्जाम में बहुत ही अच्छे स्कोर करेंगे फ्रेंड। मैंने बोला जो आर्थिक चीज़ें हैं, जो भारत में आर्थिक सुधार यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है, भारत के जो आर्थिक व्यवस्था से रिलेटेड क्वेश्चन है आपके दो तीन क्वेश्चन यहाँ से भी बनेंगे, लगभग लगभग यहाँ से आपके दो से तीन क्वेश्चन बन जाएंगे। बाकी नीली क्रांति आप देख लेना जो, और ग्रामीण विकास भी आप एक बार देख लेना, जो इंपॉर्टेंट लगेंगे मैं उसी का डिस्कस करूंगा। कुछ आपके एमसीक्यू फॉर्म में हैं, इसको आप अच्छे से देख ले, लेना। जैसे नाबार्ड की स्थापना पूछा है तो आपको यहाँ पे सारे सोल्यूशन मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ, यहाँ से आप कवर कर लेना, सारे सोल्यूशन आपके मेंशन है यहाँ पे। बाकी, बाकी आपके कोई भी डाउट होते हैं एमसीक्यू फॉर्म में सारे क्वेश्चन को आप अच्छे से स्टडी कर लेना। बाकी आपके मन में कोई भी डाउट हो तो आप पूछ लेना कमेंट सेक्शन में। फ्रेंड्स आप लोग से एक रिक्वेस्ट होगी कि हमारा एक कीमती टाइम को आप ज़रूर रेफरेंस दीजिएगा। आप तीन चीज़ करिए, जो वीडियोस के क्वेश्चन बताया आप उसको नोट डाउन करिए, अच्छे से जाके बुक उठाइए और पढ़ने की कोशिश करें। आप दो साल का प्रीवियस ईयर पेपर और कुछ क्वेश्चन जो मैंने अभी टाइप बताया उनको कवर कर लें, दो तीन, दो तीन टॉपिक जो आपको अच्छे से बताया उसको पढ़ लें, इतना आपके लिए सफिशिएंट है। ध्यान से पूरी बात को फॉलो करिए, करिएगा, आधी अधूरी बात को फॉलो करके आप जो है अपने आप को मत धोखा देना। आप इसको फॉलो करिएगा, ज़रूर आपका अच्छा मार्क्स आएगा। फ्रेंड्स वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ फ्रेंड एक, एक प्यारा सा फीडबैक यानी कमेंट सेक्शन में अपना बात ज़रूर रखिएगा ताकि मैं नई वीडियो कोई भी ला सकूं बेस्ट से बेस्ट।